Hello students, welcome back to our channel. Last class में students हमने type 3 question number 4 तक कर लिया था. अब हम type 3 question number 5 से start करते हैं. अगर अब अपनी booklet में देखेंगे तो question number 5 में basically आपको बोला है कि solve कीजिये linear equations को by reducing them. तो हमें linear equations नहीं होंगी, हमें उने reduce करके solve करना है. solve का मतलब मैंने आपको समझाया था x and y की value निकालना होता है. सबसे पहले जैसे हम first part देखते हैं, आपको ये equation दे रखें, 1 upon 2x plus 1 upon 3y is equal to 2. ये आपके first equation है, second है आपके पास 1 upon 3x plus 1 upon 2y is equal to 13 by 6. तो आप देखिए students, आपको दोनों equations में से देखना पड़ेगा कि आपका common वाला part कौन सा है. जैसे आप first equation में देख सकते हैं कि 1 upon x आपका common portion आ रहा है. 1 upon y आ रहा है. वही चीज इधर भी आ रही है. 1 upon x तो 1 upon y. तो आपका common portion क्या हो गया? 1 upon x and 1 upon y. तो आपने इनको reduce करना है, मतलब आप 1 upon x को कुछ मान लोगे. हमने a माना है, आप u, v, कुछ भी मान सकते हैं. तो 1 upon x को let कर लेते हैं a and 1 upon y को let कर लेते हैं b. तो अगर हम first equation को देखें, तो 1 upon x अगर a हो जाएगा, तो यह क्या बन जाएगा? a upon 2. प्लस, यह अगर 1 upon y b बन जाएगा, तो क्या हो जाएगा? b by 3, तो हम इसको b by 3 is equals to 2. यहाँ पे हम LCM लेंगे, 2 and 3 का LCM लिए 6 आया, उपर क्या जाएगा? 3a plus 2b is equal to 2. हम cross multiply करेंगे, तो 3a plus 2b is equal to 6 into 2, 12. यह आपकी equation मन गे linear, sorted form. सेम चीज हम सेकेंड के लिए करेंगे, आप 1 upon x को a मान रहे हो, तो यह क्या बन जाएगा? a by 3. प्लस, 1 upon y को b मान रहे हो, तो हो जाएगा b by 2 is equal to 13 by 6. तो a by 3 plus b by 2 is equal to 13 by 6. तो आप यहाँ पे LCM लेंगे, अगेन आपके LCM 6 आजाएगा, 6 divided by 3, 2, 2 into a is 2a, plus 2 divided by 6 is 3, 3 into b is 3b is equal to 13 by 6. यहाँ से 6 से 6 आप कैंसल कर देंगे, तो 2a plus 3b is equal to 13. यहाँ की second equation बन लेंगे. अब एक equation यह है, एक equation यह है, आप इनको किसी भी method से कर सकते हैं, elimination, cross multiplication, substitution, but मैं यहाँ पे सारे equations को elimination से करूंगी, क्योंकि वो जादा commonly use होता है, आप किसी से भी कर सकते हैं, whichever you feel comfortable बेंगे. So आपके पास, अगर elimination करना है, तो आपको पता है, हमारा एक variable तो एक जैसा होना चाहिए, ताकि वो cancel हो जाए. यानि कि जैसे यहाँ पे 3a है, और इधर 2a है, same नहीं है. यहाँ पे 2b है, इधर 3b है, same नहीं है, तो same तो बनाना पड़ेगा, तो same कैसे बनाएंगे? अगर मैं यह 3a को into 2 कर दूँ, तो यह 6 से बन जाएगा, ऐसे ही 2a को into 3 कर दे, तो भी 6 से बन जाएगा, बढ़ हम सिरफ एक एक को नहीं कर सकते हैं, हमें पूरी equation को करना पड़ेगा, तो पहले आप करेंगे, first equation को multiply by 2 कर देंगे, और जो यह second equation है, इसको आप multiply by 3 कर देंगे, तो इसको 2 से क्या, 2 3s are 6, 2 2s are 4, 2 12s are 24, same आप second equation के साथ करेंगे, 3 2s are 6, 3 3s are 9, 3 into 13 is 39, तो आप देखें, यहाँ पर आपके पास sign अगर आप उल्टे करेंगे, तो cancel हो जाएगा, तो जबके हम sign notations change कर देते हैं, यहाँ पर यह आपके पास cancel होता है, तो 4B minus 9B is minus 5B, 24 minus 39 is minus 15, minus minus cancel हो जाता है, तो B की value 3 आजाएगी, next, B अगर 3 आ जाता है, तो आप किसी भी equation में put कीजिए, चाहें आप इसमें put कीजिए, चाहें आप इसमें put कीजिए, तो अगर हम first में put करते हैं, तो 3A plus 2B, B की जगह क्या डालेंगे, 3 is equal to 12, तो 3A is equal to 12 minus 6, 3A is equal to 6, तो A की value आपके पास क्या जाती है, 2, अब देखें, यहीं में answer नहीं आपने रोगना है, कि A and B निकल गया तो हो गया, नहीं, हमारे question में, equation में A and B नहीं था, वो हमने माना था, तो हमारी equation में तो X and Y है, तो हम X and Y की value निकालेंगे, बस अब यहाँ पर put करता है, कि 1 upon X is equal to A, तो A की value यहाँ पर put करेंगे, 1 upon Y is equal to B, तो B की value यहाँ पर put करेंगे, तो देखें, 1 upon X is equal to A, 1 upon X, A की value है 2, cross multiply करेंगे, तो X की value आजाएगी 1 by 2, same way as 1 upon Y is equal to B, तो 1 upon Y, B की value क्या है 3, cross multiply करेंगे, तो Y की value आजाएगी 1 by 3, तब तक आपने नहीं रुखना है, जब तक आपका X and Y नहीं निखले, तो इसी तरीके से हम second part करते हैं, second part में आपके पास यह equation दे रखेंगे, again पहला step हमारे पास होना चाहिए, कि दोनों equations में common portion क्या है, तो यहाँ पे देखिए, तो common portion 1 upon root X है, यहाँ पे 1 upon root Y है, इधर भी 1 upon root X है, 1 upon root Y है, तो तोनों में 1 upon root X and 1 upon root Y आ रहा है, तो हम दोनों को suppose कर लेंगे, let 1 upon root X is equal to A, and 1 upon root Y is equal to B, तो अगर हम first equation देखिए, तो अगर हम उपर से 1 upon root X A मानते हैं, तो क्या हो जाएगा? 2A, plus यहाँ से 1 upon root Y, तो क्या हो जाएगा? 3B is equal to 2, इधर देखेंगे, तो 1 upon root X A था तो 4A, minus 1 upon root Y B था तो 9B is equal to minus Y, तो अगर अब इन दोनों equations को हमें solve करना है, तो एक variable एक जैसा होना चाहिए, तांकि cancel हो जाए, देखिए, यहाँ पर 2A है, यहाँ पर 4A है, अगर हम पूरी की पूरी equation को multiply by 2 कर दें, जरूरी नहीं है कि आपको दोनो equations को ही multiply करना होता है, आप किसी एक को भी multiply करके answer निकाल सकते है, मेन आपका point क्या होना चाहिए, कि कोई एक variable बनाना है, तो 2 into 2, 4A, 2 into 3, 6B, 2 into 2, 4, second equation हम नीचे लिख देंगे, 4A minus 9B is equal to minus 1, अब देखे, sign change करने पड़ेंगे, कर दिये, sign change, यह cancel हो जाएगा, 6B plus 9B, 15B, 4 plus 1 is 5, तो B की value क्या आजाएगी, 5 upon 15, यानि की 1 by 3, अब B आ गया है, किसी भी equation में put कर दीजे, जिसे हम first में put कर रहे हैं, 2A is equal to 2, उधर जाके 1 minus हो जाएगा, एकी value क्या आजाएगी, 1 by 2, अब आपके पास A भी आ चुका है, B भी आ चुका है, बटा answer नहीं आया है, क्योंकि हमें X on Y चाहिए, तो हम आगे लिखेंगे, कि हमने किसको A माना था, 1 upon root X को, तो 1 upon root X की जगर, A की value डालिए, वाधर बाई 2, cross multiply करेंगे, तो root X की value 2 आएगी, अब हमें root तो नहीं चाहिए, root तब ही हटता है, अगर हम squaring करते हैं, तो squaring both side करेंगे, तो root X का square is equal to 2 का square, तो square से root cancel हो जाएगा, X की value is equal to 4, same ways आप Y निकालेंगे, 1 upon root Y आपने क्या माना है B, तो 1 upon root Y, B की value हमने क्या निकाली, 1 by 3, cross multiply करेंगे, root Y की value क्या जाएगी, 3, बट हमें square root नहीं चाहिए, तो squaring both side करेंगे, root Y का square is equal to 3 का square, square से root cancel, Y की value आजाती है, 9, third part वे move on करते हैं students, minus 4Y is equal to 23, अभी तक देखिए, हम X को भी कुछ ना कुछ सब्सक्राइब करते आरे हैं, Y को भी सब्सक्राइब करते आरे हैं, बट यह जरूरी नहीं है, basically reducing का बतलब होता है, कि आप equation को थोड़ा easy calculation में ले आएए, जादा difficult ना बनाना पड़े, इसलिए हम उसको कुछ ना कुछ सब्सक्राइब कर लेते हैं, बट यहाँ पर जैसे देखिए, आपके पास first equation है, तो इसमें 3Y लिखा हुआ है, यह बहुत ही sorted form में है, 4 upon X है, तो यह upon में है, तो हम इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं, कि let 1 upon X is equal to P, again, P, Q, R, S, A, B, कुछ भी आप suppose कीज़े, आप कर सकते हैं, तो यहाँ पर दोनों में देखिए, common क्या रहा है, 1 upon X, तो P माल लिया, आप Y को कुछ मत suppose कीज़े, क्योंकि वो already sorted form में है, जरुरत नहीं पड़ेगी, तो आप सबसे पहले देखिए, 4 upon X, तो 1 upon X अगर P है, तो 4P हो जाएगा, plus 3Y is equal to 14, first equation, second देखेंगे, तो 3 upon X, 1 upon X अगर P है, तो 3P हो जाएगा, minus 4P is equal to 23, second equation, अब देखिए, यहाँ पर P, P variable जो है, अगर इनको same बनाना है, यह 4P है, यह 3P है, तो 4 और 3 क्या जाता है, 12, यानि कि इसको अगर हम 3 से multiply कर दे, और second equation को 4 से multiply कर दे, तो हमारे पास दोनों जगा 12P बन जाएगा, तो वही करेंगे, first equation पूरी को 3 से कर देता है, 3 into 4, 12, 3, 3s are 9, 3, 14s are 42, then second को 4 से करेंगे, 4, 3s are 12, 4, 4s are 16, 4 into 23 is 92, अगर हमें कैंसल करना है, तो साइन चेंज करने पड़ेंगे, minus plus minus, यह कैंसल हो जाता है, 9Y plus 16Y is 25Y, 42 minus 92 is minus 50, तो Y की value आपके पास क्या जाती है, minus 2, अब Y निकल चुका है, तो आप किसी भी equation में put कर दीजिए, for example, हमने first equation में put कर दिया, 4P plus 3Y की जगे, minus 2 is equal to 14, तो यहां से 4P minus 6 is equal to 14 आगया, 4P 14 plus 6 is equal to 20, तो P की value आपके पास 5 आजाती है, अब देखिए, Y तो निकल चुका है, P नहीं चाहिए, हमें तो X चाहिए, तो वही कि 1 upon X को हमने P माना था, तो 1 upon X is equal to P की जगे क्या डालेंगे 5, अगर हम cross multiply करते हैं, तो X की value के आजाएगी 1 by 5, so this is your answer, so आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, आगे questions के पार्ट देखने के लिए, आप next वीडियो को follow कर सकते हैं, thank you,